नमस्कार, मैं आप सभी शिक्षार्थियों का NIOS के स्टूडियो में स्वागत करती हूँ। हमारा कोर्स है 508 प्रारंभिक स्तर पर कला, स्वास्थ्य और कार्य शिक्षा का अधिगम। आज का हमारा विषय है kala mein Mulankan ke Vividh Upkarno aur Takniko की समझ। कला के मूल्यांकन के लिए बहुत से उपकरण और तकनीक हैं, किंतु कोई अकेला उपकरण मूल्यांकन के लिए विश्वसनीय, वैध, समग्र और व्यवहार्य नहीं हो सकता। मूल्यांकन के विभिन्न उद्देश्य या परिणाम हैं। एक शिक्षक को उन उपकरणों से सुपरिचित होना चाहिए जिन्हें सामान्यतः कला के मूल्यांकन से प्रयुक्त किया जाता है। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि केवल उपयुक्त उपकरण का उपयोग कर कोई भी शुद्ध परिणाम पा सकता है। उपकरणों और तकनीकों का अर्थ। वृद्धि का समग्र अभिलेख बनाने के क्रम में एक शिक्षक को विविध प्रकार के मूल्यांकन तकनीकों और शुद्ध अवलोकन और अभिलेख रक्षण के विस्तार पर भरोसा रखना होगा। भंडारण क्षमता के अभाव में सत्र के अंत में बड़े कार्य या श्रीविमीय कार्य का रख-रखाव बहुत कठिन हो सकता है। अतः निष्पादन के सृजन के समय या दौरान मूल्यांकन के लिए यह आवश्यक है। एक शिक्षक को मूल्यांकन के लिए उपयुक्त उपकरण चुनने का निर्णय लेना है। यहाँ कुछ आधारभूत उपकरण और तकनीकें हैं जो बच्चों की प्रगति, प्रतिवेदन, अभिभावकों या प्रधानाचार्य या विद्यार्थियों के स्व मूल्यांकन के लिए प्रस्तुत करते समय मूल्यवान साबित होंगे। विविध उपकरण और तकनीकें। अवलोकन अनुसूची, दूसरा प्रोजेक्ट, तीसरा पोर्टफोलियो, चौथा जांच सूची, पांचवा श्रेणी पैमाना, छठा उपाख्यानमूलक अभिलेख और सातवां प्रदर्शन आदि भी उपकरण और तकनीक हो सकते हैं। अवलोकन अनुसूची। अच्छा अवलोकन कौशल होना एक शिक्षक के लिए आवश्यक है और यह एक कौशल भी है जिसकी अभ्यास के द्वारा विकसित किया जा सकता है। अभ्यास के लिए अपनी आंख और कान हमेशा खुले रखने चाहिए।
और ताकि एक बच्चे के प्रत्येक बोध और गतिविधि का अवलोकन करें कि वे कैसे कार्य करते हैं, दूसरे के साथ उनका व्यवहार कैसा है, कैसे वे अपने संसाद, संसाधनों को, कैसे वे अपने संसाधनों का उपयोग करते हैं, वे क्या और किस तरह सृजित कर रहे हैं। प्रक्रिया और उनके कला कार्य के उत्पाद के दौरान उन्हें सावधानी से देखें। यह अवलोकन उपकरण आपको समस्या के साथ-साथ कार्य की गुणवत्ता को पहचानने में सहायता करता है। एक शिक्षक चुपचाप अवलोकन कर सकता है कि प्रत्येक बच्चा अपने कार्य में क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है। बच्चे बहुत सी गतिविधियों को दिखा सकते हैं। प्रस्तुतिकरण का यह एक अभिनव तरीका हो सकता है। वे उन चीज़ों को दिखा सकते हैं जो दृश्य में छुपी हुई है, किंतु उसके बावजूद अभिव्यक्ति का यह तरीका वैध है और इसे स्वीकार किया जाना चाहिए। शिक्षक को इसे बाधित करने की ज़रूरत नहीं है। बिना दृढ़ भावनाओं के कि किसी का मूल्यांकन होना है, एक बच्चे के अवलोकन में यह लाभप्रद है। यह बच्चे की भावनाओं, चिंतन प्रक्रिया, उनकी ज़रूरत के अनुसार की जा सकती है और यह प्रत्येक बच्चे में अलग-अलग हो सकता है। यह उपकरण तब उपयोग में लाया जा सकता है जब बच्चा वैयक्तिक रूप से या समूह में कार्य करता है। अवलोकन के माध्यम से सभी गतिविधियाँ मूल्यांकित की जा सकती हैं। पहले हम चर्चा करेंगे प्रोजेक्ट के ऊपर। प्रोजेक्ट एक छोटी गतिविधि है जो इकाई के अंत में दी जा सकती है। यह पढ़ाई गई संकल्पना के प्रति बच्चे की समझ का एक समग्र दृष्टिकोण हो सकता है। यह विद्यार्थियों को उनके अपने तथ्य खोजने और विश्लेषण करने या तस्वीर, डाटा, वस्तुओं आदि का संग्रह करने की ज़िम्मेदारी लेने के लिए अपेक्षित हैं। इससे हम बच्चों को संसाधनों और पास पड़ोस का अन्वेषण करने में प्रोत्साहित कर सकते हैं। यह गहरी समझ और कला की सराहना करने में लाभप्रद होगी। जब बहुत से विभिन्न अध्याय पढ़ाए जा चुके हों, तब यह प्रभावी उपकरण है। जहाँ अधिगम पूर्व और वर्तमान ज्ञान से निर्मित होता है, वहाँ वे एक दूसरे से संबंधित होते हैं।
दूसरी हम चर्चा करेंगे पोर्टफोलियो पर। मूल्यांकन पोर्टफोलियो के पुनरावलोकन पर आधारित होगा। यह एक कालांश या एक वर्ष भी हो सकता है। इसमें किए गए कार्य का एक संग्रह है। जैसे जैसे कार्य गतिविधि आगे बढ़ती है, आप उस कला कार्य को पोर्टफोलियो में स्थानांतरित कर सकते हैं। यह शिक्षक को बताता है कि कैसे बच्चा ज्ञान बनाता है और शिक्षण के लिए आगे की रणनीतियों पर निर्णय लेने में शिक्षक की सहायता करता है। पोर्टफोलियो का रख रखाव कार्य को खोने से रोकेगा और आपको अभिलेख रखने में भी सहायता करेगा। सत्र या वर्ष के अंत पर कोई इससे एक शिक्षक के रूप में अनुभव के लिए सहायता प्राप्त कर सकता है और बच्चों से घुल मिल सकता है। अगला है जाँच सूची। जाँच सूची अवलोकन आधारित अभिलेख रक्षण के लिए एक व्यवहारिक उपकरण है। जब बच्चे बिल्कुल सतर्क हों और कार्य अनुभूति प्रगति में हो तो जाँच सूची शिक्षक के लिए सूची अभिलेखन को आसान बना सकती है। एक शिक्षक विभिन्न कला गतिविधियों के लिए उद्देश्यों और उस विशेष कार्य के क्षेत्र के आधार पर जाँच सूची बना सकता है। मूल्यांकन के निष्पादन के लिए जाँच सूची एक आसान विधि है। विशिष्ट क्रिया के अभिलेखन का यह एक व्यवस्थित तरीका है जो एक प्रदत्त कार्य के विशेष पहल पर ध्यान केंद्रित करने में सहायता कर सकता है। यह मानदंडों की एक सूची है जिन्हें शिक्षक एक निश्चित समय पर बच्चों के अवलोकन करने में महत्वपूर्ण मानता है। यह तीव्र एवं कार्यान्वयन में आसान है और विशिष्ट सूचना उपलब्ध कराता है। यह तो स्वमूल्यांकन के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है या जब शिक्षक उद्देश्य निर्धारित करता है जिसे वह उद्देश्यपूर्ण तरीके मूल्यांकित करना चाहता है, तब तब इस्तेमाल किया जा सकता है। अगला है श्रेणी पैमाना। यद्यपि कला में वैयक्तिक छात्र के विकास की जटिलता एक शिक्षक को एकल ग्रेड या अंक द्वारा दमन करने की स्वीकृति नहीं देता है, किंतु कभी-कभी आंकिक श्रेणी पैमाना सृजित करना अनिवार्य है ताकि छात्र अपनी पूर्व की स्थिति से तुलना कर सके। कार्य की सफलतापूर्वक पूर्णता के लिए आप कितने अंक देना चाहते हैं को निश्चित करने के लिए एक मापन पैमाना का सृजन करें। आप तीन बिंदुओं या पाँच बिंदुओं का पैमाना सृजित कर सकते हैं।
फैसले की गुणवत्ता को अनुवादित करने के लिए श्रेणी पैमाना एक आंकिक, वाचिक या ग्राफिक प्रणाली है। यह मूल्यांकन को अधिक उद्देश्यपूर्ण एवं पारदर्शी बनाएगा। मूल्यांकन के लिए प्रयुक्त कुछ सामान्य पैमाना इस प्रकार हैं। यह विशिष्ट मानदंडों के खिलाफ बच्चे के कार्य की गुणवत्ता के निर्णय और अभिलेखन में प्रयुक्त होता है। कार्य के एकल संपूर्ण मूल्यांकन के लिए साकल्यवादी श्रेणी पैमाना अपेक्षित है। परीक्षण के लिए श्रेणी पैमाना विशेष रूप से उपयुक्त है। पहला, कौशल के स्तरों का मूल्यांकन करने में। दूसरा, मनोवृत्तियों को समझने और उत्प्रेरण प्रदान करने में। यह प्रभावी है जब मूल्यांकन के लिए कार्य, चिंतन, विश्लेषण, सृजनात्मकता आदि के विविध स्तर उपेक्षित हैं। उपाख्यानमूलक अभिलेख। यह विशिष्ट घटनाओं या विशेष रूप से रुचिपूर्ण या मनोरंजक प्रकृति के कार्यक्रम का एक छोटा लेखा जोखा है। यह एक बच्चे की प्रगति का लिखित वर्णन देता है जिसे शिक्षक प्रतिदिन के आधार पर रखता है। यह एक बच्चे के जीवन की सार्थक घटनाओं का अवलोकनात्मक, वर्णनात्मक अभिलेख प्रदान करता है। यह एक ऐतिहासिक या जैविक अभिलेख हो सकता है। यह एक बच्चा क्या कहता है या करता है का शब्दशः लिखित अवलोकन है। एक बच्चे का वैयक्तिक मूल्यांकन करने के क्रम में शिक्षक इस उपकरण का उपयोग कर सकते हैं। वे इस अभिलेख का उपयोग बच्चों की उनकी शक्तियों और ज़रूरतों के विश्लेषण के लिए कर सकते हैं। यह शिक्षण विधि में परिवर्तन करने या शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सुधारने में सहायता करता है। इस उपकरण का एक कालांश में बच्चे के संपूर्ण विकास की रिपोर्ट बनाने में उपयोग हो सकता है। वर्णनात्मक वर्णन बच्चे की पसंद, रुचियाँ और संबंधों आदि के बारे में एक स्पष्ट विचार देते हैं। उपाख्यानमूलक रिकॉर्ड एक सकारात्मक तरीके में लिखे होने चाहिए। अगला है प्रदर्शन। प्रदर्शन संप्रेषण का एक साधन है। जब समूह कार्य मूल्यांकित किया जा चुका हो और हम इसे शेष कक्षा के साथ साझा करना चाहते हैं तो यह प्रयुक्त हो सकता है। यह उपकरण सहपाठी मूल्यांकन के साथ साथ स्व मूल्यांकन के लिए लाभप्रद है।
सचित्र प्रदर्शन के माध्यम से बच्चे निश्चित संकल्पनाओं की स्पष्टता अर्जित करते हैं। यह बच्चों और शिक्षकों के बीच संबद्धता की समझ को बढ़ा सकता है। वे उनके कार्य में गर्व का अनुभव कर सकते हैं। यह दीवार पर जड़ने या मेज के ऊपर अधिष्ठापन के रूप में हो सकता है। कक्षा कक्ष के एक भाग में बच्चों का कोना भी स्थापित किया जा सकता है। मूल्यांकन के सूचक। अभ्यास का निरूपण मूल्यांकन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह मूल्यांकन है जिसके माध्यम से मुख्य समस्याएँ पहचानी जाती हैं और क्षेत्रों या समूह जिन्हें ध्यान की ज़रूरत है, जाने जाते हैं। डाटा को उनके मौलिक रूप में कल्पनाओं के आरेखन के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। इन्हें सूचकों के रूप में बदलने की ज़रूरत होती है ताकि सार्थक सारांश खींचा जाए। सूचक विभिन्न प्रकार के प्रश्नों का जवाब देता है। कलाओं में मूल्यांकन के सूचकों का अर्थ। एक उपकरण जो आपको सूचना देता है, सूचक कहलाता है। सूचक एक गुणात्मक या मात्रात्मक चर है जो उपलब्धियों को मापने, एक मध्यस्थ से जुड़े परिवर्तनों के प्रवर्तन या निष्पादन के मूल्यांकन में सहायता करने में एक सामान्य और विश्वसनीय साधन है। सूचक उपलब्धियों के बारे में है, किंतु ये अपने आप में अंतिम नहीं है। एक एकल सूचक अधिगम के रूप में एक ऐसे जटिल तथ्य के बारे में बिरले ही लाभप्रद सूचना प्रदान कर सकता है। सूचक प्रायः स्थितियों के बारे में अधिक से अधिक सटीक सूचना उत्पन्न करने के लिए प्रारूपित किए गए हैं। सूचक का उद्देश्य प्रणाली की प्रकृति का चरित्र चित्रण इसके घटकों के माध्यम से करना है। वे कैसे संबंधित हैं और वे कैसे हमारे समय को परिवर्तित करते हैं। यह सूचना कुछ लक्ष्य या विद्यार्थियों की प्रगति के निर्णय के प्रति प्रयुक्त हो सकती है। एक सूचक क्या कर सकता है? पहला, लक्ष्य और प्राथमिकताओं को स्थापित करना। दूसरा, कार्यक्रम का मूल्यांकन करना। तीसरा, समस्याओं को अधिक स्पष्टता से कहना और वर्णन करना। एक अच्छे सूचक के निम्नलिखित लक्षण हैं। पहला, ये शिक्षकों को लाभप्रद सूचना प्रदान करता है।
दूसरा, यह अन्य सूचकों के साथ जुड़ने की स्वीकृति देता है। तीसरा, कोई उद्देश्यों से कितना दूर और कितना पास है, इसको मापता है। चौथा, यह समस्यात्मक स्थितियों को पहचानने में सहायता करता है। पांचवा, इसकी योग्यता है सूचना का संक्षेपण। आखिरी, यह इसके मूल्यों का मानक से तुलना करने में सहायता करता है। तो साथियों, आज हमने चर्चा करी कला के मूल्यांकन पर। आशा है विषय से संबंधित आपको यह चर्चा समझ में आई होगी। अब हम आपको मिलेंगे किसी अगले विषय के साथ अन्य सत्र पर। तब तक के लिए धन्यवाद।